अश्कार दोस्तों, मैं रिना आपके अपने चैनल, रिना के चैनल ये ने रोक्स स्वागत करती हूँ, तो आज हम जानेंगे गोगा नमी 2024 में कब है, दिन तारिक और गोगा नमी का महत्व, और गोगा नमी की पूजा किस तरिके से कर सकते हैं, तो विच इस कॉल गोगा नमी 2024 डेट एंड टाइम रिच्वल, पूजा एंड फास्टिंग गाइड, तो गोगा नमी परिवार में इसको समर्दी लाने के लिए बनाई जाती है, गोगा नमी लोगपरिय हिंदू, जोहार रहो भारत के उत्रे के छेत्रे में मुख्य रूप से उत्तर परदेश, राजसान हिमाचर परदेश, हरियाना और पंजाब में अधिक दूमदाम और के साथ बनाया जाता है, तो आए जानते हैं गोगा नमी 2024 कब है और इसका शुब मोरत का समय कब है, गोगा नमी बनाने का मुख्य उदेश ये है कि गोगा जी महराज का जनम हुआ था, इसलिए गोगा नम जी कि महराज के साथ भग्वान आग देव की भी पूजा की जाती है, जिसे गोगा नमी 2024 के नाम से भी जाना जाता है, इसे मानने ता है कि गोगा जी महराज नीले घुड़े की सवारी करते हैं तो आये लोघे, जानते हैं कि गोगा नम्मी 2024 में काव हैं, नहीं कि माननेता है कि गोगा नम्मी के दिन महादेव जी का ब्रत रखने और पूजा अर्चना करने से सुभागिर होती होती है और पती दिरगाई होती है और उन पर आने वली विपत्तियों से रक्षा होती है उनकी हर मनोकावना पूरी होती है ऐसी माननेता है कि गोगा नम्मी के दिन जो महिलाए गोगा जी की पूजा अर्चना करती है उनका पुत्र क कि प्रापति होती है और गोम्र अंमि के दिन बहने भाईयों को टीका करती हैं मिठा खिलाते हो बदले में भाई भैनों को गिफ्ट के के रूप में रुपिया पैसा देते हैं मानेता है कि जहांब तो इनकी पूजा जैसे उत्ताप्रदेश मांचय परदेश राजस्तान हष्यान पंचाब और में पूरी भक्ति के साथ की जाती है। राजस्तान में गोगा नम्मी परभव या मेलो का आयोजन के जाते हैं और यह उत्ताथ तीन दिनों तक चलता है। सबसे ज़्यादा महतु इसलिए माना गया है क्योंकि निश्चित रूप से हिंदू संसकति में गोगा नम्मी का बहुत महतु है। बताया भी जाता है कि कैसे उनके उप्चा शक्तियों से कई लोगों की जीवन को पुनर जीवित दिया गया है। बीस मिनित बजे शुरू होगी और ठाइस अगर दोहजा चौबिस को प्राते एक बच के तैदिस बजे समाब दोगी। गोगा नम्मी दोहजा चौबिस की पूजा विदी पूजा किस सरीके से आप कार सकते हैं। गोगा नम्मी के दिन प्राते काल जल्दी उठकर नित्य खर्मों से निवरित रहोगा। गोगा देव जी की महाराज की मूर्ती या फिर फोटो को पूजा इस तलको साफ सुत्रा करके एक लखडी की चोपगी पर सापित करें। पूजा करें। इसके बाद दिवार पर गेलू से पोट कर दूद में कोईला पीस कर चाकोर घर बनाकर उसमें पांच तर बनाकर उन सर्पों पर जल कच्छा दू रोली चामल वाजा आटा घी चीनी मिलाकर चढ़ाए जाता है। गुल-गुले का भूग लगाया जाता है। इसके बाद चाओल और रोटी का परशाद के रूप में विक्तित किया जाता है। इसके बाद किसी गरीब वेक्ति या किसी पंडित को दान दक्षेना दी जाती है। तो यह तिक हाई जानकरी आपके लिए वीडियो करें आपको थोड़ा सभी रोचक लगाओ तो विडियो को लाइक करें। चैनल पर नए जुड़े हैं चैनल को सब्सक्राइब करें। बैल आइकम प्रेस करें। और ऐसी ही जानकरी के लिए मेरे साथ बने रही है। पीना क तेनन इंडियन कुल्चर रदे रधे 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 रषी किस्नौ